बॉल्वी इंपोर्टेंट बाइक चोरी हो गया काम हो जाएगा अगर आप यह तिन चीजों को करते हैं तो आपकी बाइक देगी तीन किलो मीटर का एक्स्टा माइलेज हेलो दोस्तों मेरा नाम रजत है और आप देखेरें राइड विद बाइक आज हम बात करने वाले हैं कि आप अपनी कोई सभी बाइक को सिफ मेंटेन करक के तीन किलो मीटर का एक्स्टा माइलेज पा सकते हैं हम तीन पॉइंट पर बात करेंगे पहला पॉइंट होगा बाइक टायर एर प्रेशर सेकेंड पॉइंट चैन लूइब एंड चैन टाइट एंड थर्ड एंड लास्ट पॉइंट स्पीड तो चलिए सुरू करते हैं अ आपके बाइक में एक एर प्रेशर गाइड भी मिलता है यह एक स्टिकर टाइप का गाइड होता है जो आपके बाइक के बेक में चैन इस पोकेट के पास में चिपका हुआ रखता है इस स्टिकर में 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 किया हुआ रखता है कि आपको फ्रंट टायर में कितना एर पहला कि आपको इसमें अच्छी मैलेज मिलती है और दूसरा है में काफी अच्छा कमपटेबल फील होगा इसका मेन पुएंड बाइक के टायर में सही एरपेसर कितना होना चाहिए इस तोर पर मैक्समाम बाइक सिर्माता कंपनियों का कहना है फ्रंट टायर में 28-30 PSI आपने कवे गोर किया है जब आपके बाइक के चैन लूज हो जाती है या सुख जाती है तो थोड़ी आवाज करने लगती है और आपको कभी-कभी ऐसा फील भी होगा जोड़ी जाम भी चल जोगे असान सब्दों में बात करूं तो वी सेंटर से जब आपके बाइक सर्विस क काफी अच्छा लगता है तो अगर आप अपने बाइक में टाइमली चैन लूब और चैन टाइट कराते हैं तो आपको आपके बाइक के माइलेज में फर्क दिखेगा अब बात करते हैं में लाश परिंट के बारे में स्पीड तो अगर आप अपने बाइक की स्पीड को सही से मैंटेन कर लेते हैं तो आप अच्छा मैलेज प्राप कर सकते हैं अगर आप अपनी बाइक की स्पीट को 45-45 के बीच में मैंटेन करके रखते हैं तो आप एक अच्छा मैलेज प्राप कर सकते हैं अपने बाइक अपाची आटी रवन सिक्स्टी में यही स्पीट को मैंटेन देना चाहते हैं तो आप नीचे comment box में भी लिख सकते हैं तो चलिए मिलते हैं next video में